नमस्कार दोस्तों, आज हम आप्कों driver को by we apply pass कर ने सखाइंगे यह आप जो driver देख रहे हैं, ऌचा aic आध डाइबर है और इस की जो है है ic खराव होगाई है जो ë इस लगी हुई है dog ॥J को रेप्लेश करने के चांच नहीं रहते है तो SIC को रिप्लेश ना करती हुए हम इसको बाइपाश करना सिखेंगे इसको बाइपाश करने के लिए हमें ये जो 105 ये कैपिसिटर देख रहे हैं आप इसकी जविवत पड़ेगी और और बांकी सब्कांट इसी प्लेक्स्टर हो जाएगा पुरानी PCV से तो इसकी लिए आप लोग जानते होंगे कि रेक्टिफायर लगा हुआ है यदि आप से चेक करती नहीं बनता तो मैं उसी बता दूंगा और रेक्टिफायर के बाद हमें जिस पी अफ लगा हुआ है कंडेंसर इसकी ज़िए पड़ेगी और बांकी हमें सब कुछ फोड़ेना है तो इस रेक्टिफायर को चेक करने के लिए बहुत ही सिंपल ट्रेक्ट है आप मल्टिमीटर को कंटिनुटी मोड़ पर रख लेजिए यहां पर और आप इसके दोनों वाई लेजिए किसान डा रह mechanics जो इसिंट लिए ऐसशानमड है दूस्तों जिदी हम रेक्टिफायर चेक करें इसे इसमें बीग की साउड नहीं आने चाहिए एक साइट सोच करेगा और इसको हम दूसरी साइब स्चार्यार गैए ठोजे दो इसमें रीडिंग नहीं आती सिर्मृतित शह प है नहीं पारे तो नहीं लोग में यह है में अधिए हुझ में हैं कि विखिटरा में ईजितु तो यह पॉइंẹ वाले हैं और यह जो दो पॉइंट ये डी सी वाले कि यहां हम एसी इंपुट करते हैं और यह हमको आउट्पूट देसी ट्रांसफर कर देता है तो सिंपल शिक्रत है यह जो हमारा 125 जे 105 जे कैपिसिटर है जो हम इसमें इन्पूट करेंगे 220 बोल्ट एसी हम इसी के एक पॉइंट पे इसको लगा देंगे पॉइंट पे लगाने से पहले इसमें जो इंडेक्टर क्वाल लगी रहती है यह कि इस इंडेक्टर क्वाल को भी चेक करने के लिए यदि इसमें बीच की आवाज आती है तो यह बलकुल सही है तो इसकी इंडेक्टर क्वाल भी सही नहीं है लेट तो इसको इसको डारेक्ट ही कर दें क्योंकि यह खराब हो चुकी है तो आप जो क्यापिसिटल लेंगी हम उसको हम इंडेक्टर क्वाल के दोनों पॉइंट पर लगा देंगी इंडेक्टर क्वाल को भी हम डारेक्ट कर देंगी रही है है किर याफ देख सकते हैं दोश्तों इंडेक्टर क्वाल को हमने डारेक्ट कर द्र घ्रेक्ट मेरते से और य। सही हो तो आप केहां पर आप इसको लगा सकती है कि अधितर की पॉइंट को आप यहां पर दे सकते हैं लग्ला की ज़ी यह contradiction घोड़ा II है यहां इसको आप सोड़ है तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा से और दोशतों अभ हम है कि वेकल यह कर दो देख सकती हैं यह यह माइनस बाला पॉइंट है इसका स्वेट्टिफायर का सीधे होते हुए यहाँ से यहाँ से कैफिसिटर की प्वैंट को कनम स्भया आप वार माइनस बाले पॉइंट हए मा stiff है क्वार्टे टो इसको आप एंसी रहने दें और इसका जो भॉह फाला पॉइंट है याइडिसी में जा रहा है हम आई फ्रम कोजी ना रहा हुँ यह अई से कुछ आप कोई भी चीज सी इसका काट देए क्योंकि यदे यह आई जाएगा तो आई की हमारी खराब हो चुभी है तो यह स्वर्टिंग बनाएगा उसे आप सीवी चीख से बिल्कुल एजली यह से काट नहीं कि इसके फॉन्ट को दोस्तों हमने यहां से काट भिया है बिल्कुल कि सीवी चीख से आप पैंच का साथ हैं हुआ है वरुयाँ फॉन्ट एक के प्लस से हुँआ है को रहा है टाइबों वरहाँ है यहां से दूसरे डाय और गूंपनेक्ट पूर रहे हैं इनको भी हमें से काट ना पड़ें से को अब कि पूरियर दोस्तों हमने यहां से स्केकर्ण काड़ बीए और आप इन कनेक्शन को काड़ आप देख पा रहे होंगे इसे काड़ दिया रिटं करेंट ना जाय आई सी मे और यहां से भी काड़ दें एजू रेक्टी वाला करेंट ना डाय इस ना अवर हमें एकिक्षाय इसको हम जो फिलत वाला पॉइंट हमारी रैस्टीफायर का यहां से आप देख सकती है इस फिलाष लखा हुआ है एक कैमरे में सही नहीं दिखा रहा है पर इसम्ट लखा हुआ है यहां पर तो आप इसको यहां से उठाकि कैपीशिकर टर्टीक प्लस वाली पॉइंट को जो की मिलती ही रहा हूं आप यहां से उठाती है और यह इसे सिकर का लग वाला पॉइंट रहें इसे इसे आप अन्यक्ट कर दें और इसमें मैंसी सीजी की वायर वी कनेक्ट कर लेंगा एंसी पीचीवी के वायर कनेक्ट हों गये हमारे माइनस वाला यहां पर कनेक्ट हो जाएगा माइनस पर माइनस वाला जो हमारा माइनस परकनेक्ट हो गया दोस्तों और इसकलत वाला पॉइंट से दूस्तों इसकलत वाली पॉइंट से जार रहा हुआ बहुत ही सेंपल ट्रक्षे दूस्तों यह हमारा कनेक्ट हो चुका है